पूर्व डिप्टी सी एम सचिन पालिट ने अपने दिवंगत पिता सुरगी राजेश पाइलेट को दोसा में शधानजली दी भंडाना में शुधानजली सभा करने के बाद सचिन पालिट ने गोजियर छतरावास पहुँचकर राजेश पालिट की मूर्ती का अनावरन भी किया इस मौके पर हुई जनसभा को संबोधित करते हुए सचिन पालिट ने कहा मेरी राजनीतिक सोजस्पष्ट है मैं अपने वादे से पीछे नहीं हटूँगा मैंने हमेशा युवाओं के हित्की बात की है सचिन पालिट ने सियम अशौग गहलोत पर जुबानी तौर पर सियासी निशाना लगाते हुए कहा हर गलती सजा मांगती है उन्होंने कहा पिताजी राजेश पाइलेट जी ने अपने जीवन में फॉस गी नौकरी की और लडाकू विमान उड़ाए पाकस्तान के दाथ खटे किये और राजनीती में भी अपनी बात को हमेशा मुस्तेदी से रखा उसी तरह की राजनीती की आजदेश को जरूरत है जिसमें बेबाकी से बोलना सच्चाई और इमानदारी का समर्थन करना विपरीद परिस्तितियों में भी समझोता ना करना शामिल है